नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 03 December 2023 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी भुवन भास्कर भगवान सूर्य नारायण को नमन कर चलिए राशिफल का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज रविवार है, मार्गशीर्ष मास कृष्ण पक्ष की आज षष्ठी तिथि है, जो रात्रि सात बजकर के सत्ताईस मिनट तक है और इसके पश्चात सप्तमी है। आश्लेषा नक्षत्र रात्रि नौ बजकर के छत्तीस मिनट तक और इसके पश्चात मघा नक्षत्र है। इंद्रयोग वणिजकरण है। बात होगी पंचांग की। चंद्रमा आज कर्क राशि में रात्रि नौ बजकर के छत्तीस मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के सत्ताईस मिनट से दोपहर बारह बजकर के नौ मिनट तक का होगा। वहीं राहुकाल शाम साढ़े चार बजे से छह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहुकाल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, दिव्य महाप्रयोग में एक बेहद दिव्य ज्ञानवर्धक जानकारी आपको देने वाला हूं। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 8 दिसंबर दिन शुक्रवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में मेष राशि में संचरण कर रहे हैं, तो वहीं चंद्रमा कर्क राशि में है। केतु कन्या में, तो वहीं शुक्र का संचरण तुला में यथावत जारी है। मंगल और सूर्य युति बनाकर वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं और बुध धनु में है। शनिदेव कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं और राहु मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। ये है ग्रह स्थिति।
प्रिय दर्शकों, आज गोचर कुंडली में चंद्रमा का जो संचरण है वो बुध के नक्षत्र में है। तो रविवार का दिन और बुध के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण, कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए आज का ये दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी वो राशियां हैं जिनके लिए छुट्टी के बावजूद आज का दिन बेहद खास है, आप अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर सकते हैं, सभी नए कार्य कर सकते हैं। और कौन सी वो राशियां हैं जिन्हें पूरी तरह से आज छुट्टी मनानी है, परिवार के साथ समय व्यतीत करना है, कोई नया कार्य प्रारंभ नहीं करना। इन सभी विषयों की चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की। 8 दिसंबर दिन शुक्रवार, उत्पन्ना एकादशी व्रत है उस दिन। प्रसूति का स्नान का मुहूर्त, नामकरण, अन्नप्राशन, कर्ण वेध का भी मुहूर्त मिल रहा है, कन्या नासिका छेदन का मुहूर्त भी है। तो वहीं वधु प्रवेश का द्विरागमन का मुहूर्त और सर्व वस्तु क्रय विक्रय का मुहूर्त भी उस दिन प्राप्त हो रहा है। वृक्षारोपण, नौकरी ज्वाइन करनी है तो उसका मुहूर्त, आवेदन पत्र लिखना है ऑनलाइन या ऑफलाइन तो उसका मुहूर्त, जीर्णादि गृह प्रवेश का मुहूर्त और साथ ही साथ औषधि निर्माण का मुहूर्त। ध्यान रखिएगा, औषधि निर्माण का, सेवन का नहीं, निर्माण का मुहूर्त है। प्रिय दर्शकों, बाकी के जो मुहूर्त हैं उसमें जिनको जिसकी आवश्यकता हो उन मुहूर्तों को इस्तेमाल करें, लेकिन ये दो मुहूर्त विशेष करके जीर्णादि गृह प्रवेश, यदि आप किराए पर रहते हैं और आप अपना फ्लैट, अपना घर बदलना चाहते हैं तो याद रखिए जीर्णादि गृह प्रवेश आपके लिए बड़ा मायने रखता है। और आपने अगर कोई पुराना घर खरीदा हुआ है और उस घर में प्रवेश करना चाहते हैं तो ये जीर्णादि गृह प्रवेश का मुहूर्त आपके लिए है। औषधि निर्माण का जो मुहूर्त मैंने बताया है, इस समय विशेष में औषधि निर्माण कराना है, सेवन के लिए मुहूर्त नहीं है, सेवन आप बाद में करिए। प्रातः सात बज करके बारह मिनट से नौ बज करके सत्रह मिनट के बीच धनुलग्न में मुहूर्त मिल रहा है, अथवा तीन बज करके चालीस मिनट से दोपहर में आ, शाम पांच बजकर के सैंतीस मिनट के बीच भी मुहूर्त है। आप ये सभी कार्य इसी समय विशेष में संपन्न कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, आज रविवार है और आप जानते हैं रविवार को हम भुवन भास्कर की आराधना करते हैं। तो भुवन भास्कर की आराधना करेंगे, लेकिन उससे पूर्व चलिए चलते हैं पहले दिव्य महाप्रयोग की ओर, जहां मैं वो ज्योतिषीय सूत्र आपको बताने जा रहा हूं जो बेहद ज्ञानवर्धक है। और साथ ही साथ ये जानकारी भी दे देना चाहता हूं कि यदि आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर एक, पर एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम से। आप इस प्लेलिस्ट का लिंक यहाँ ऊपर प्राप्त कर सकते हैं और आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन से भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। बाकी के सारे वीडियोस भी आप देखिए, ज्योतिषी अवश्य बन जाएंगे। प्रिय दर्शकों, प्रायः लोग एक प्रश्न करते हैं कि धन मेरे पास टिकता नहीं है, क्या करूं? देखा जाए तो धन आप किस लिए अर्जित करते हैं कि जरूरत पड़ने पर जरूरत के हिसाब से खर्च कर सकें। परंतु यदि आपका धन टिकता नहीं है तो चिंता की कोई बात नहीं। आप धन बचाने का नहीं, धन अधिक से अधिक कमाने का प्रयास करिए। कब? यदि आपकी जन्म कुंडली में लाभ भाव का स्वामी नवमांश में इन आठ राशियों में कौन-कौन, तो यदि नवमांश में यदि आपके लाभेश मेष में दिखाई पड़ते हैं, मिथुन में दिखाई पड़ते हैं, कर्क में दिखाई पड़ते हैं, कन्या, तुला, धनु, मकर अथवा मीन में दिखाई पड़ते हैं, तो मेरी राय मानिए अब आगे से आप इस बात की चिंता छोड़ दीजिए, ये प्रश्न पूछना ही छोड़ दीजिए कि मेरे पास धन टिकता नहीं है। ये इस बात की सूचना है कि आपको धन बचाना नहीं, धन कमाना है। आप अगर अमीर बनेंगे तो धन बचा कर नहीं, निसंदेह अमीर बनने का एक सूत्र, एक सूत्र ये भी है कि बचाने से क्षणसः कणसश्चैव विद्यामर्थं च चिंतित, बचा करके भी धनवान हुआ जाता है। लेकिन अगर आपकी कुंडली में ऐसी स्थिति है कि नवमांश में इन्हीं राशियों में आपके लाभेश दिखाई पड़ रहे हैं, तो आप विश्वास मानिए कि आप धन कमाने के पीछे नहीं, धन बचाने के पीछे नहीं, धन अधिक से अधिक, अधिक से अधिक स्रोतों से धन कमाने के पीछे जाइए। आपको इसीलिए यहां भेजा गया है। चलिए चलते हैं भुवन भास्कर की आराधना की ओर। स्नानादि से निवृत्त होकर के पूजन स्थल पर आ जाइए। लाल रंग का वस्त्र धारण कर लीजिए, लाल रंग का आसन और लाल रंग का ही पात्र अर्थात ताम्रपात्र। पात्र में जल लेकर के आसन पर पूर्वाभिमुख बैठ जाइए। हाथ जोड़कर के सबसे पहले गणेश जी का ध्यान करिए, अपने गुरु का ध्यान करिए, तत्पश्चात त्रिराचम्य तीन बार श्री हरि विष्णु का ध्यान करके आचमन करिए। उसके पश्चात हाथ धो लीजिए, अपने ऊपर जल छिड़किए, आसन पर जल छिड़किए। पुनः एक बार हाथ जोड़ करके क्षेत्र के अधिपति, हाथ जोड़ करके नहीं, मांगने की मुद्रा में ऐसे क्षेत्र के अधिपति भैरव जी से आज्ञा मांगिए, मैं भुवन भास्कर की आराधना करने जा रहा हूं या जा रही हूं, आप आज्ञा प्रदान करें। क्षेत्र के अधिपति भैरव जी से आज्ञा मिल जाने के पश्चात दाहिने हाथ में जल लीजिए, बाएं हाथ से इस जल को ढकिए, तीन बार गायत्री मंत्र पढ़िए। आपके हाथ में जो जल है अभिमंत्रित हो गया। अब इस अभिमंत्रित जल को अपने चारों ओर घुमा लीजिए। गायत्री मंत्र से अभिमंत्रित जल के सुरक्षा में अब आप सुरक्षित हैं। प्राणायाम आपको करना है, रेचक, कुंभक, पूरक। विधि मेरे सभी दर्शक जानते हैं और सबको करना है, ये अत्यंत आवश्यक है। यहां तक कि आप अगर अस्वस्थ भी हैं तब भी आपको प्राणायाम करना है। देखिए यहाँ पर एक और लिंक मैं आपको दे रहा हूँ वीडियो का, ये प्राणायाम का वीडियो मेरे द्वारा ही बनाया गया है। इसी विधि से प्राणायाम करिए, विश्वास रखिए अगर आप गंभीर रोगी भी हैं तो ये जो मैंने वीडियो प्राणायाम का बनाया है, बहुत से ऐसे लोग जो अब मुझसे मिलते हैं तो कहते हैं कि आपके प्राणायाम का तो मैं चमत्कार देख चुका हूं। स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी समझ लीजिए, आयु वृद्धि, तेज वृद्धि सब कुछ करने वाला है। प्राणायाम आपने कर लिया। अब इसके पश्चात दाहिने हाथ में जल लीजिए, बाईं नासिका छिद्र के पास इस हस्तगत जल को लेकर के आइए, धीमे धीमे इस पर श्वास छोड़िए, मन ही मन ये कल्पना करिए जो भी मेरे सप्ताह भर के पाप हैं, कायिक वाचिक मानसिक, वो सभी पाप इस हस्तगत जल पर श्वास के माध्यम से आ रहे हैं। और ऐसा सोचते हुए जितना श्वास आप छोड़ सकते हैं, जब तक आप छोड़ सकते हैं छोड़िए। जब आपका श्वास छोड़ना बंद हो जाए, इस जल को बिना देखे बाईं ओर फेंक दीजिए, हाथ धो लीजिए और जलपात्र को लेकर के खड़े हो जाइए। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए। एक ही लोटे के जल को रोक रोक करके तीन बार ओम ब्रह्म स्वरूपिणे श्री सूर्य नारायणाय नमः ये मंत्र बोलकर अथवा गायत्री मंत्र बोलकर प्रातः काल का अर्घ्य थोड़ा झुक करके दिया जाता है। एक ही लोटे के जल को रोक रोक करके तीन बार अर्घ्य दे लेने के पश्चात आसन पर बैठ जाइए। गायत्री मंत्र का जप करिए, ग्यारह इक्कीस इक्यावन एक सौ आठ जितना आपसे हो सके। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। तो भुवन भास्कर की आराधना से किसी भी कारण से अभी तक अगर आप वंचित हैं तो समझ लीजिए कि वंचित रहने का समय गया। भुवन भास्कर की आराधना आज से ही आपको प्रारंभ कर लेनी चाहिए। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज चतुर्थ में है। ये चंद्रमा बुध के नक्षत्र में है और आपके लिए देखा जाए तो आराम करने का है दिन। आज मेहनत आपको करनी है तो घर परिवार से संबंधित कार्यों को करिए, घर के मरम्मत से संबंधित, घर के भीतर जो जरूरी काम है वही कार्य आपको करना है। घर के बाहर जो जो काम है उनके लिए आज का दिन ठीक नहीं है। परिवार के साथ समय व्यतीत करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, चाहे वो गाड़ी हो, घर की कोई मरम्मत की चीज़ हो, सबकी मरम्मत करिए। परिवार के साथ समय व्यतीत करने के साथ परिवार के साथ कहीं घूमने, पिकनिक मनाने या कहीं कहीं खरीदारी इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। व्यापारियों को भी सावधानी से ही काम करना है और बहुत सचेत रहना है। आज काम में थोड़ी कमी रहेगी, संभव है कि इनकम में भी थोड़ी कमी रहेगी, तो इस बात को लेकर के बहुत नाराज मत होइए, क्रोध मत करिए, साथ काम करने वाले पर बहुत ज़्यादा उत्तेजित मत होइए, धैर्य बनाए रखना बहुत जरूरी है। प्रेम संबंध के मामले में दिन मध्यम है। मध्यम ऐसे है कि अगर पहले से ठीक है तो ठीक ही है, और अगर पहले से अनबन चली आ रही थी तो वो अनबन यथावत बनी रहेगी। विद्यार्थियों को भी थोड़ी टेंशन रहने वाली है और आज मेष राशि की जो गृहिणियां हैं उन्हें भी थोड़ी टेंशन रहने वाली है। घर के किसी न किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर के गृहिणियों को आज विशेष सावधानी बरतनी है और आपको अपने खुद के स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना है। पेट जन्य रोग की संभावना दिखाई पड़ रही है। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। वृषभ के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली की स्थिति आज वृषभ राशि के जातकों के पक्ष में है, लाभ होने वाला है, कोई काम बनने वाला है। विशेष करके कोई रुका हुआ काम था, कहीं फंसा हुआ पैसा था, वो वापस आता दिखाई पड़ रहा है। बेरोजगार हैं तो आज छुट्टी का दिन नहीं है आपके लिए। यूं समझ लीजिए कि रोजगार प्राप्त करने के लिए नए सिरे से आपको प्रयत्न करना होगा। सकारात्मक सोच के साथ कदम आगे बढ़ाइए, सफलता मिलेगी। आज आपके द्वारा लिया गया ज्यादातर फैसला सही होने वाला है। आज समय को विभाजित कुछ, कुछ इस प्रकार करिए, थोड़ा समय परिवार को और थोड़ा समय अपने काम को। दिन बहुत खुशी-खुशी बीतने वाला है, आज आपको फायदा भी मिलेगा। भविष्य को लेकर के अगर कोई बड़ा निवेश आपके मन में है, कोई अपने कार्य को, व्यापार को बढ़ाने की योजना आप अगर रखते हैं तो उस पर विचार विमर्श करने के लिए, मीटिंग करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। किसी मित्र से मुलाकात करनी है तो उसके लिए दिन बहुत बढ़िया है। व्यापारियों के लिए दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। व्यापार को बढ़ाने के लिए आज जितना हो सके प्रयत्न आपको करना चाहिए। प्रेम संबंध मधुर दिखाई पड़ रहा है, अगर मतभेद है तो उसे मधुर बनाने की कोशिश करिए और दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखद। यानी कुल मिलाकर के वृषभ के सभी जातकों के लिए, यहाँ तक कि गृहिणियों के लिए भी हर तरह से दिन बहुत बढ़िया है। स्वास्थ्य के मामले में कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही। अगर स्वास्थ्य में परेशानी थी तो आपको राहत मिलेगी। लकी अंक आपके लिए आज नौ और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए, सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। और बात मिथुन की कर लेते हैं। मिथुन के जातकों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त होने वाला है। किसी रिश्तेदार के यहाँ जाने की सोच रहे हैं तो आज जा सकते हैं। अगर कोई रिश्तेदार आपके यहाँ आने वाला है तो भी घर का माहौल बढ़िया होगा। कुल मिलाकर के एक जोश भरा, चुस्ती फुर्ती से युक्त, आनंददायक व्यतीत होने वाला आज का है दिन। घर परिवार से जुड़ी भी कोई परेशानी थी वो भी दूर होगी। कार्यक्षेत्र को लेकर के यदि कहीं कोई चिंता थी तो उस चिंता से आपको मुक्ति मिल जाएगी। यूं समझ लीजिए कि किसी उलझन में उलझे थे तो वो सुलझ जाएगी। एक नए शुरुआत की ओर बढ़ रहे हैं आप। संयम के साथ धैर्य बनाकर के आगे बढ़िए, आपके सभी काम आसानी से बनते दिखाई पड़ रहे हैं। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। व्यापार में यदि कहीं किसी तरह की कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। कामकाज आपका बढ़िया बनने वाला है, उसका आपको फायदा मिलेगा। किसी भी कारण से अगर परेशान थे, विशेष करके पड़ोसी के कारण अगर आप परेशान थे, तो आज का दिन पड़ोसी से संबंधित परेशानी से मुक्ति दिलाने वाला है। फिर भी एक ही सलाह देता हूं, किसी भी तरह की नकारात्मकता को खुद पर हावी मत होने दीजिएगा। दिन बढ़िया है, इस दिन का लाभ उठाइए। प्रेमियों के लिए आज के दिन को बहुत अच्छा कहा जाएगा। प्रेम संबंध में यदि किसी बात को लेकर के चिंता या परेशानी थी तो वो परेशानी दूर होगी। दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय रहने वाला है। और बात यदि मिथुन के गृहिणियों की करें तो आज कोई उपहार आपको मिलने वाला है, चाहे वो आपके जीवन साथी की ओर से हो, संतति की ओर से हो, उपहार मिलने वाला है। विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत करने से चूकिएगा मत। जितने भी लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन बहुत बढ़िया है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई विशेष परेशानी नहीं है। हाँ, खान पान पर आज विशेष रूप से मिथुन राशि के जातक ध्यान रखें। बहुत ज़्यादा मसालेदार भोजन से आपको बचना है। लकी अंक एक है आपके लिए और लकी कलर पीला। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। कर्क के जातकों को सावधानी के साथ आगे बढ़ना है, मन को सकारात्मक बनाए रखना है। थोड़ी चिंता रहेगी, कार्यों में छोटी मोटी रुकावटें, बाधाएं उत्पन्न होंगी। अच्छी बात यह है कि जो भी उलझनें आपके सम्मुख आने वाली हैं, इन सभी उलझनों को पीछे छोड़कर आप आगे बढ़ेंगे। परिवार के साथ ही समय व्यतीत करिएगा, अच्छा रहने वाला है। कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए दिन बढ़िया नहीं है। जो भी आइडियाज आपके मन में उत्पन्न हो रहे हैं उनको आज उन पर काम करने के लिए दिन ठीक नहीं है। उस पर अभी और विचार करिए, मंथन करिए, रिसर्च करिए, व्यर्थ के व्यय से बचिए। व्यापारियों के लिए भी दिन को मैं मिला जुला कहूंगा। लेन देन के मामले में पूरी तरह से सावधानी बरतनी है और गलत टीका टिप्पणी से बचिए। किसी पर भी संदेह मत करिए, गलत टीका टिप्पणी मत करिए, ये आपके लिए ठीक नहीं है। और प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से देखा जाए तो प्रेम संबंध के मामले में आज कर्क राशि के जातकों का दिन बढ़िया है। प्रेमी के साथ अच्छा समय बीतेगा। प्रेमी के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जा सकते हैं। प्रेमी से अपने मन की बात कह सकते हैं। यानी कुल मिलाकर के प्रेमियों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए दिन ठीक नहीं है, क्योंकि मन में भ्रम उत्पन्न होगा, बार बार मन ध्यान भटकेगा, इधर उधर की चीजों में समय ज्यादा जाने वाला है। वहीं कर्क की जो गृहिणियां हैं उन्हें भी जरा सचेत रहना है। आपको मौसमी बीमारियों से परेशानी हो सकती है, कफ जन्य रोग की शिकायत आपको होगी, मानसिक थकान और मानसिक थकान आज सभी कर्क राशि के जातकों को होने वाला है। तो मानसिक थकान को लेकर, अभी मानसिक थकान क्या है समझ लीजिए कि सप्ताह भर के किए हुए कार्य के बाद एक थकान जो महसूस होती है, बस ये वही है। लेकिन फिर भी आराम करिए, एकाग्र अपने आप को करिए, ताकि आने वाले दिनों में और ऊर्जा आपके अंदर बढ़ जाए, आपकी ऊर्जा, और फिर उस ऊर्जा का आप इस्तेमाल कर सकें। लकी अंक आपके लिए आज तीन है, लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। सिंह के जातकों की बात कर लेते हैं। सिंह के जातकों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। हालांकि आज एक बात ध्यान रखिएगा, आज व्यर्थ की चीजों पर धन व्यय करेंगे, यानी जिसकी आवश्यकता नहीं है उस पर भी आपका धन जाने वाला है। अच्छी बात यह है कि अगर आप व्यापारी हैं और कहीं पैसा आपका फंसा हुआ था, उसे वापस पाने के लिए यदि आप प्रयत्न कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी। पारिवारिक जीवन में भी सुधार होगा। हालांकि आज छुट्टी मनाने की ही सलाह दे रहा हूं, लेकिन मैं जानता हूं इसके बावजूद आप कहीं ना कहीं किसी न किसी कार्य में व्यस्त रहेंगे। मेरी सलाह है परिवार के साथ समय व्यतीत करिए, अपने शौक पूरा करने के लिए, मनोरंजन के लिए परिवार के साथ समय व्यतीत करिए, अच्छा रहेगा। व्यापारी वर्ग भी जरा सचेत रहे, किसी भी तरह के गैर कानूनी कार्य का हिस्सा मत बनिएगा और भावनाओं में बह करके न तो कोई कार्य करना है, न किसी से कोई वादा करना है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन को मैं साधारण कहूंगा। दाम्पत्य जीवन में भी किसी न किसी बात को लेकर के उलझन दिखाई पड़ रही है, कलह की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आज सिंह की जो गृहिणियां हैं वो विशेष सचेत रहें, अपने स्वास्थ्य को लेकर के भी सावधान रहें। जीवन साथी से किसी न किसी बात को लेकर के मतभेद होगा, यानी उलझनें बढ़ेंगी, जिसे सुलझा पाना आज संभव नहीं होगा। प्रेम विवाह संबंधित मामले को लेकर के अगर अपने पेरेंट्स से बातचीत करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए आज का दिन ठीक नहीं है, रिजल्ट सही नहीं आएगा। बाकी मेहनत जितना हो सके विद्यार्थी करें, क्योंकि मन भटकेगा पर फिर भी परिणाम मिल सकता है। विशेष करके अगर आप प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं तो खूब मेहनत करिए। स्वास्थ्य में जिनको एसिडिटी की शिकायत रहती है, जिनको सिरदर्द या किसी भी तरह के दर्द से संबंधित परेशानी है तो उन्हें आज विशेष अपना ध्यान रखना होगा। लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। कन्या के जातकों का दिन बेहद शुभ है, भाग्य आपके साथ है, कोई शुभ समाचार लेकर के आ रहा है। दिन छुट्टी है, लेकिन ये छुट्टी आपके लिए बेहद सुखद है। यूं समझ ली दिन बेहद खुशनुमा है। कोई बड़ा फैसला करने की सोच रहे हैं तो करिए। किसी से कोई मीटिंग करनी है, कोई मुलाकात करनी है, दिन सुखद है, इसका फायदा उठाइए। यात्रा आपके लिए बेहद लाभप्रद रहने वाली है और पार्ट टाइम जॉब के लिए प्रयत्नशील हैं तो भी बात बनेगी। कुल मिलाकर के देखें तो कन्या के जातकों के लिए दिन बढ़िया है। नौकरी पेशा व्यापारी वर्ग दोनों के लिए आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। नौकरी में पदोन्नति के संकेत मिल रहे हैं। छुट्टी का दिन है, लेकिन शीघ्र ही ये रविवार आपके जीवन में देखा जाए तो छुट्टी आज बिता लीजिए, नई ऊर्जा के साथ कल के दिन का प्रारंभ आप करिए, दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। व्यापारियों के लिए भी दिन बेहद सुखद दिखाई पड़ रहा है। जो भी आपके अधूरे काम थे वो पूरे होंगे। जिन कार्यों को लेकर के आप बहुत चिंतित थे वो चिंता दूर होगी। यदि आपके कार्यों में कोई सरकारी सरकारी अड़चन आ रही थी उससे आपका आपको मुक्ति मिलने वाली है। किसी बात को लेकर के मन में बहुत चिंता थी, आप भीतर ही भीतर घुट रहे थे, तो समझ लीजिए उससे मुक्ति मिलने वाली है। लव लाइफ ठीक है, प्रेमी से सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन सुखद है, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा और गृहिणियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है। समझ लीजिए आज परिवार के साथ ही अच्छा बीतेगा। यूं समझ लीजिए कि खुशी खुशी दिन बीतने वाला है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो मन पढ़ाई में लगेगा, विशेष करके मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों को, और जिनको स्वास्थ्य में परेशानी है, विशेष करके ब्लड प्रेशर इत्यादि की शिकायत रहती है, वो थोड़ा खान पान पर विशेष ध्यान दें। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए स्काई ब्लू है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। बात तुला की कर लेते हैं। तुला के जातकों का भी भाग्य साथ है। सभी सोचे हुए कार्य वक्त से पहले पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। जो भी जरूरी काम है आज कर डालिए। आज किसी भी कार्य को अधूरा मत छोड़िए। एक दूसरा, कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हो कर सकते हैं। मेहनत से पीछे मत हटिए, क्योंकि मेहनत का प्रतिफल बहुत अच्छा मिलने वाला है। समझ लीजिए कि आप अपने काम को लेकर के पूरी तरह से सकारात्मक विचार बना करके आगे बढ़िए, दिन बहुत अच्छा है, हर दृष्टिकोण से दिन शुभ है। व्यापारी वर्ग बहुत बढ़िया, नौकरी पेशा जिनको आज छुट्टी है लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर में है काम कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत बढ़िया, हर तरह से दिन बढ़िया है। परंतु आज सबसे ज्यादा जरूरी है परिवार के सदस्यों के साथ समय व्यतीत करना। वैसे आपके जितने जरूरी काम है मैं पहले कहा आया हूं, कर सकते हैं आप। कोई नया कार्य प्रारंभ करना है, कोई नया व्यापार शुरू करना है, सब कुछ कर सकते हैं। पर सबसे जरूरी बात वो ये है कि परिवार के साथ भी आज आपको समय व्यतीत करना होगा। प्रेम संबंध में है और पेरेंट्स से बातचीत करना चाहते हैं प्रेम संबंध को विवाह संबंध में तब्दील करने के लिए, तो आज बातचीत करिए, स्वीकृति की संभावना प्रबल है। दाम्पत्य जीवन भी पूरी तरह से सुखमय है। तुला के गृहिणियों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया है और मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए तो दिन बहुत ही श्रेष्ठ है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो तुला के जातकों के लिए दिन हर तरह से बहुत बढ़िया। स्वास्थ्य के मामले में कहीं कोई परेशानी नहीं, यदि किसी तकलीफ से गुजर रहे थे तो राहत मिलेगी। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। वृश्चिक के जातकों की बात करें तो दिन आपके लिए भी बहुत अच्छा है। दो तीन बातों का ख्याल रखना है। पिता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता रहेगी, हालाँकि आगे बढ़ने का मौका आपको मिलता रहेगा। कोई पुरानी चली आ रही समस्या थी उससे मुक्ति मिलेगी। किसी के पास आपका पैसा फंसा हुआ था, विशेष करके मित्र के पास, वो पैसा वापस प्राप्त करने के लिए आज आपको प्रयत्न करना चाहिए। कुछ ऐसे बड़े और अच्छे अवसर आपको मिलने वाले हैं जो कि आपके लिए पूरी तरह से लाभप्रद सिद्ध होंगे। परिवार के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जाइए। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होने वाला है। कुल मिलाकर के दिन बहुत बढ़िया है। दीर्घकालिक योजना अगर है आपके मन में तो काम करिए, उस पर सफलता मिलेगी। बस जल्दबाजी में कोई कार्य मत करिए, जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिए। प्रेम संबंध के मामले में भी आज के दिन को मैं बढ़िया कहूंगा। प्रेम संबंध में यदि किसी तरह की कोई परेशानी, कोई विवाद इत्यादि था, उसका निपटारा होगा। यानी शाम होते होते हर तरह की परेशानियों से आपको मुक्ति मिलने वाली है। विद्यार्थियों के लिए भी आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा। जरूरत पड़ने पर मित्रों से आपको मदद मिल जाएगी। और स्वास्थ्य के मामले में भी कहीं कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। वृश्चिक की जो गृहिणियां हैं वो थोड़ा ध्यान आज रखें। कड़वी वाणी का प्रयोग चाहे वो जीवन साथी हो, बच्चे हो, किसी के लिए भी न करें। आज गृह कलह की संभावना आपके कारण संभव है, तो सचेत रहिए। लकी अंक एक और लकी कलर हल्का लाल है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। धनु के जातकों की बात अगर करें तो दिन आपके लिए भी बढ़िया है। किसी घरेलू उलझन में फंसे हुए थे, बाहर निकलने का मार्ग नहीं मिल रहा था, तो समझ लीजिए वो उलझन सुलझने वाली है। अच्छा है दिन, परिवार का साथ मिलेगा, परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा। पूर्व के किए हुए प्रयास का आपको शीघ्र ही फायदा मिलने वाला है। यात्रा आप कर सकते हैं, परंतु लंबी दूरी की नहीं, छोटी दूरी की यात्रा।
बहुत दूर न जाएं, किसी रिश्तेदार इत्यादि के यहां जाना चाहते हैं तो जाइए। किसी से मिलना है, बातचीत करना है और बातचीत करके अपने बात का प्रभाव सामने वाले पर डालना है तो आज तैयारी करके जाइए, बात बनेगी। फिजूल खर्ची से बचिए, इधर की बात उधर मत करिए और सबसे जरूरी बात, किसी से बहस मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन बढ़िया है। आज धनु की गृहिणियों को सचेत करना चाहता हूं, स्वास्थ्य को लेकर के आप परेशान रहेंगी, सो स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। और विद्यार्थियों को भी सचेत करना चाहता हूं, आज कंफ्यूज रहेंगे, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, भटकेगा। हालांकि जो प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं वो और ज़्यादा मेहनत करें, हालांकि मैं कह चुका हूं मन भटकेगा पर और ज़्यादा मेहनत करें। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी, कफ जन्य रोग की शिकायत है। जिनको मानसिक अशांति या परेशानी की बीमारी है वो और ज़्यादा सचेत रहे, मानसिक परेशानी बढ़ेगी। लकी अंक आपके लिए आज दो, लकी कलर आपके लिए आज ब्राउन है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। मकर के जातकों की यदि बात करें तो दिन व्यस्त रहने वाला है आपका, छुट्टी का नहीं है, काम का है दिन आपके लिए। व्यापार नया प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो करिए, कोई नया कार्य करने की सोच रहे हैं या स्वतंत्र व्यापारी हैं तो भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। किसी उलझन में फंसे हुए हैं, उसे सुलझाना चाहते हैं तो उसके लिए भी दिन बहुत अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में कहीं कोई परेशानी थी तो जीवन साथी से बातचीत करके इस परेशानी को दूर करिए। आज का दिन कुल मिलाकर के आपके लिए पूरी तरह से सकारात्मक सिद्ध होने वाला है। किसी रिश्तेदार के यहाँ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, पर किसी को धन उधार मत दीजिएगा। व्यापारी थोड़ा संभल करके व्यापार करें। पार्टनरशिप में यदि किसी प्रकार का मतभेद या कोई परेशानी है तो ध्यान रखिए और उस विवाद से मुक्ति का प्रयत्न करिए। आज मुक्ति मिलेगी। वाहन चलाते समय जरा सावधानी बरतिएगा, लापरवाही से दुर्घटना घटित हो सकती है। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। विद्यार्थियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत बढ़िया कहूंगा, विशेष करके किसी प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा है और स्वास्थ्य के मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज पांच और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। कुंभ के जातकों की बात कर लेते हैं, आगे बढ़िए। आपके लिए भी छुट्टी का नहीं है दिन। कोई नया कार्य करने की सोच रहे हैं तो करिए। आज दूसरों पर निर्भर मत रहिएगा, जो भी करना है खुद के दम पर। करियर में अगर किसी बात को लेकर के चिंता थी वो चिंता दूर होगी। परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा। परिवार के साथ कहीं घूमने जाने की सोच रहे हैं तो जाइए। कुल मिलाकर के दिन आपके अंदर पूरी तरह से ऊर्जा का संचार करने वाला है। घर परिवार से संबंधित यदि कहीं कोई उलझन, कोई परेशानी थी वो सुलझने वाली है। दिन बहुत अच्छा है। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन को मैं शुभ कहूंगा। व्यापार में सफलता मिलेगी, सहयोग मिलेगा। अगर कोई अड़चन या कोई परेशानी थी, किसी तरह के कानूनी अड़चन में फंसे हुए थे तो आपको उससे मुक्ति मिलेगी। अपनी कोई गुप्त बात आज किसी से शेयर मत करिएगा, चाहे कितनी भी जरूरी बात हो, प्रयास यही रखिए कि आज किसी से शेयर नहीं करना है।
और ये भी ध्यान रखिए कि चाहे कितना भी करीबी हो, प्रयत्न यही करिए कि आज अपनी बात कही मत, आज नजर आपको बहुत ज्यादा लगेगी। विवाह का प्रस्ताव आपको मिलने वाला है। लव लाइफ के दृष्टिकोण से दिन बहुत अच्छा है, प्यार का इजहार कर सकते हैं। प्रेम संबंध को वैवाहिक संबंध में तब्दील करने के लिए भी आज आपको प्रयत्न करना चाहिए। और विद्यार्थियों के लिए तो दिन बहुत ही अच्छा है। प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं, लॉ फील्ड के विद्यार्थी हैं, तो वहीं मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थियों के लिए भी दिन अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं। हाँ, पुराना कोई रोग आपको पहले से चला रहा था तो सचेत रहिएगा। लकी अंक आपके लिए आज दो और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। और बात मीन की कर लेते हैं। मीन के जातकों के लिए भी आज का दिन शांति से निकलने वाला है। परिवार का साथ मिलेगा। पारिवारिक जीवन में किसी भी तरह की कलह परेशानी से जूझ रहे थे तो मुक्ति मिलेगी। किसी पार्टी इत्यादि में जाने वाले हैं आज परिवार के साथ तो जा सकते हैं, यानी कुल मिलाकर के दिन आनंद के साथ ही बीतेगा। विद्यार्थियों के लिए तो विशेष रूप से आनंददायी है दिन। व्यापारियों को व्यापार में लाभ मिलेगा, परंतु कोई नया कार्य शुरू करने के लिए दिन ठीक नहीं। जो कार्य आपका चल रहा है पहले से, उसे और अच्छे से चलाइए और अत्यधिक मेहनत करिए। व्यापार में धन संबंधी मामलों में कहीं कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। परिवार के बड़े सदस्यों की बात टालिए मत, काटिए मत, सबके साथ संबंध मधुर बनाए रखने की कोशिश करिए, इसी में आपका क्या भला है। और बात यदि विद्यार्थियों की करें तो विद्यार्थियों के लिए भी मैं यही कहूंगा कि आज मन भटकेगा, इधर उधर की चीजों में ज्यादा जाने वाले, थोड़ा सचेत रहिए। स्वास्थ्य में जोड़ों के दर्द से आप परेशान थे तो आपको राहत मिलेगी। खान पान पर ध्यान दीजिएगा। लकी अंक एक और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम है। भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का जप और प्राणायाम करिए। सप्ताह भर की ऊर्जा इसी एकमात्र प्रयोग से आपको प्राप्त होगी। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।